Hello everyone, I hope कि आप सब जहां होंगे बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज एक शॉर्ट में वीडियो आप लोगों को दिखाते हैं, जो कि देख लीजिए ये टेलर है और टेलर के ऊपर से अनलोडिंग में क्या गलती होता है और किस चीज़ को पहले ध्यान दिया जाता है उसके बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो क्रेन है ये और इसको टेलर से अनलोडिंग कर रहे हैं। तो अनलोडिंग करते समय आप लोगों को किस चीज़ में ध्यान देना चाहिए ताकि आप लोगों से दिक्कत ना हो और किस तरह से उतारा जाए, इसके लिए मैं आज आप लोगों को ये वीडियो दिखा रहा हूँ। छोटा सा वीडियो है तो आप लोग पूरा फुल वीडियो देखें ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। तो देखिए ये हमारा जो क्रेन है ये 100 टन का क्रेन है XCMG का, और ये न्यू ब्रांड क्रेन है, BS4 है, न्यू मॉडल 2023 मॉडल का है और ये अभी बिल्कुल ये शोरूम से आ रही है। तो देख लीजिए यहाँ से इस तरह से आपको ध्यान देना पड़ेगा हमेशा, जब भी आप क्रेन जब अनलोडिंग करते हैं यानी कि नीचे उतारते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान क्या देना पड़ेगा, पहले तो चारों तरफ चढ़ के आप देख लें आपका टायर बिल्कुल सीधा है या नहीं है। पूरा जितना भी आपका टायर है सब सीधा होना चाहिए बिल्कुल। और जब भी आप स्टीयरिंग पे चढ़ें तो बिल्कुल स्टीयरिंग ना काटें, टायर को आप टेढ़ा ना करें और बिल्कुल उसी जिस तरह से आपका टायर है स्टीयरिंग को ध्यान पे रखते हुए बिल्कुल उसी अनुसार से आपको बैक पे आना पड़ेगा। और बैक आने से पहले देखिए यहाँ पेड़ आपको लगाना पड़ेगा अगर ज़्यादा हाइट है तो। देख लीजिए अभी ये यहाँ पे मेरे को लगता है ये नहीं उतरेगा क्योंकि हाइट यहाँ पे देखिए इसका कम पड़ रहा है और पीछे का आउटरिगर टच करेगा। ये देखिए टच कर रहा है, अभी ये टच कर रहा है तो ये पीछे नहीं जाएगा, इसको अभी आगे लेना पड़ेगा। ये पूरा नीचे टच कर जाएगा तो पीछे का लाइट वगैरह जो भी है टूट जाएगा, तो इसको अभी आगे लेना पड़ेगा बिल्कुल। दोबारा आगे लेने के बाद फिर पीछे से आपको पेड़ वगैरह या जो भी लकड़ी वगैरह है नीचे आपको लगाना पड़ेगा और लगा के फिर से इसको आपको नीचे की ओर करना पड़ेगा। तो देखिए अभी ये इस तरह से लकड़ी अभी पीछे लगाया जा रहा है ताकि वो नीचे टच ना करे। कोई भी हार्ड चीज़ को नीचे आप टच करेंगे तो वो बिल्कुल टूट सकता है और आपका क्रेन फंस सकता है। ज़्यादा हाइट होगा तो इस तरह से क्रेन पलटी भी कर सकता है, टेलर से नीचे आ सकता है। तो आपको इस बात को बिल्कुल ध्यान देना पड़ेगा। और जब भी आप इस तरह से डाउन में आएंगे तो आपको कभी भी गलती से न्यूट्रल नहीं करना है, न्यूट्रल बिल्कुल नहीं करना है। अगर न्यूट्रल करेंगे तो आप अनबैलेंस हो सकता है, क्रेन बिल्कुल नीचे आ सकता है। तो आप देख लीजिए इस टेलर का तो हाइट थोड़ा कम है फिर भी दिक्कत है, बिल्कुल बराबर में है दोनों साइड टायर आपका। तो एक जरा भी आपको स्टीयरिंग को इधर से उधर नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल बैलेंस करना पड़ेगा। बैलेंस करके आपको क्रेन को इस तरह से धीरे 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 मार्चिंग करके नीचे करना पड़ेगा, आपको उतारना पड़ेगा इस तरह से, तो आसानी से आपका उतर जाएगा। कभी भी आप ध्यान दें, एक साइड पे नहीं देखना है, दोनों साइड पे आपको देख के आना है। टायर अगर जरा सा इधर उधर हुआ तो बिल्कुल ये क्रेन नीचे आ सकता है और पलटी हो सकता है। तो बिल्कुल आप हमेशा कभी भी अगर आप क्रेन उतारते हैं तो दोनों साइड का जो ग्लास होता है वो ग्लास आप उतार दें ताकि बाहर में जो लोग हैं उसका आवाज़ सुन सके, ना कि आप ग्लास बंद कर रहे हैं, नीचे से चिल्ला रहा है और आप उतार रहे हैं, मिस्टेक होगा तो बिल्कुल अनबैलेंस होके पलटी हो सकता है। तो आप गिलास पूरा उतार दें, उसके बाद से स्लो स्लो बिल्कुल एक नंबर पे लगा के बैक गियर में, बिल्कुल उसमें भी आजकल हाई और लो दोनों आ गया है बैक गियर में, तो उसमें जो बिल्कुल लो वाला है उसमें लगा के और आसानी से धीरे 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 करके इस तरह से आप क्रेन को बिल्कुल नीचे अनलोडिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बिल्कुल ध्यान दें और जब भी आपको अनलोडिंग करना हो या जब भी आपको चढ़ाना हो टेलर पे, तो उस समय भी आप इस चीज़ को ध्यान दें कि बिल्कुल पहले क्रेन सीधा होना चाहिए, सारा टायर सीधा होना चाहिए, उसके बाद से आप आराम से ले जा सकते हैं। इस तरह से लोडिंग और अनलोडिंग कर सकते हैं। तो चलिए, मेरा अगर वीडियो अच्छा लगा हो और जानकारी अच्छा लगा हो तो जितना से जितना हो सके लाइक शेयर और कमेंट करें, और जो नए व्यूअर हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर लें।